अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप कैसे हैं और programming कैसी चल रही है? कुछ समझ भी आ रही है कि नहीं? अभी मुझे कमेंट में बताएं कि आपको कैसा ये सेशन चल रहा है। तो आज हम एक और तरह की ट्रायंगल बनाएंगे coding programming करके। पिछली वीडियो में भी हमने एक ट्रायंगल बनाई थी जिसको हमने नाम दिया था बॉटम लेफ़्ट, और ये हम ट्रायंगल बनाएंगे, इसको इसका नाम हम देंगे टॉप लेफ़्ट। और फिर इसी तरह दो और हम ट्रायंगल्स बनाएंगे, टॉप राइट और बॉटम राइट। और फिर मुमकिन है कि हम एक और प्रोग्राम बनाएं, फाइनल प्रोग्राम के, जिसमें हम सब ये ट्रायंगल्स को कंबाइन करके प्रोग्राम बनाएं। तो प्रोग्राम शुरू करते हैं। आपने अगर ये ऐप इंस्टॉल नहीं की हुई तो इसे सबसे पहले इंस्टॉल करें और साथ साथ बल्कि वीडियो को पॉज कर लें और ये पहले इंस्टॉल करें और फिर साथ साथ coding इसमें दर्ज करें, इसको रन करें, चलाएं, मुख्तलिफ़ चीज़ें इसमें करें। तो ये हमने लास्ट टाइम एक ट्रायंगल बनाई थी और ये निस्बतन आसान थी, तो ये फिर हमने इसलिए सबसे पहले ट्रायंगल बनाई। तो ये हम देख सकते हैं कि ये coding के ज़रिए ट्रायंगल बन बन रही है। तो वैसे अगर हमने सिंपली ये ट्रायंगल बनानी होती तो फिर हम ये इस तरह भी कर सकते थे कि डॉक्यूमेंट डॉट राइट एक स्टैरिक डाल दिया, ठीक है, और साथ बी आर लिख दिया, फिर डॉक्यूमेंट डॉट राइट दो स्टैरिक लिख दिए। इस तरह ये हम दस लाइनें लिख के भी इस तरह कर सकते थे, लेकिन इसमें फिर कुछ ख़ास programming जो है वो उसका काम नहीं था। और दूसरी बात यह कि ये एक फिर फ़िक्स हो जाता है। तो अभी जैसे देखें हमने, क्योंकि अब ये programming के ज़रिए किया है, तो अभी अगर हमारे जहन में आता है कि ये दस की बजाय ये पचास तक जो है ये ट्रायंगल लाइनों की बने, तो ये एक इस तरह की हम चेंज करने से ये इस तरह एकदम ये ट्रायंगल बड़ी हो गई है। तो ये हम फिर इससे ज़्यादा वैल्यूज़ भी दे सकते हैं। तो ये सारा कमाल किया है कि हमने प्रोग्राम को डायनामिक बनाया है, यानी कि उसको हमने फ्लेक्सिबल बना दिया है। तो यही बात है कि यहाँ पे फिर हम सौ लिख दें, हज़ार लिख दें, तो हम बिल्कुल इतने स्टैरिक ये प्रिंट कर सकते हैं। और जिस तरह मैं आपसे पहले कह रहा हूँ कि अगर हम सिंपली सिर्फ डॉक्यूमेंट डॉट राइट के अंदर प्रिंट करते रहें, पहले एक स्टैरिक फिर दो, तो वो आपके पास अगर रिक्वायरमेंट आती है सौ दफ़ा करने की तो आपको सौ दफ़ा लाइन लिखनी पड़ेगी। और अगर ये रिक्वायरमेंट आती है कि हज़ार लाइनों का इस तरह का ये ट्रायंगल बनाएं तो हज़ार लाइनें लिखनी पड़ेंगी। तो ये अमली तौर पे आपका कारामद नहीं रहता। तो इस तरह programming करके ये नेस्टेड लूप हमने इस्तेमाल किए हैं, तो उसमें अब ये हमारा फ़ायदा है।
तो अभी जिस तरह हमने ये प्रोग्राम किया है, इसमें देखें कि ये पहली लाइन में इसको मैं वापस दस ही कर देता हूँ, क्योंकि समझने के लिए फिर वो आसान है। तो पहली लाइन में एक दफ़ा हो रहा है, दूसरी में दो, तीसरी में तीन और सो ऑन। तो अभी हमने इसका उलट बनाना है। पहली लाइन में दस दफ़ा स्टेरिक प्रिंट हो, दूसरी लाइन में नौ दफ़ा और फिर इस तरह नीचे आए और एक दफ़ा हो। तो प्रोग्राम हमने क्योंकि बनाना है तो ये एक प्रॉपर हमारे पास रिक्वायरमेंट है। इस फाइल को हम सेव एज करते हैं और नई फाइल एक बनाते हैं और इसका नाम हम दे देते हैं टॉप लेफ़्ट ट्रायंगल, ठीक है। और देखें स्पेसेस वगैरह नहीं दी हैं और आखिर में डॉट एच टी एम लाजमी आना चाहिए, वरना अगर डॉट एच टी एम नहीं आएगा तो ये प्ले का बटन भी यहाँ पे नहीं आएगा, तो आपको तब भी अंदाज़ा लगा लेना चाहिए। तो वो हमारे पास प्रोग्राम सेव हो गया और ये हम नया बनाएंगे। तो जिस तरह के आप देखें कि हमारे पास रिक्वायरमेंट है कि पहली दफ़ा ये दस दफ़ा प्रिंट हो, पहली लाइन में दस डायरेक्ट प्रिंट हो। तो अभी जो प्रोग्राम लिखा हुआ है ये तो लूप चलता है, रो में वन आता है तो फिर ये पहली दफ़ा में ये एक स्टैरिक प्रिंट करता है। तो अब हमारी रिक्वायरमेंट ये है कि पहली लाइन में दस स्टैरिक प्रिंट करे अभी फ़िलहाल की जो है, बाद में हम इसको ये पचास भी कर देंगे और वो डायनामिक उस तरह चेंज कर लेंगे, लेकिन अभी चलें दस के ज़हन में रख के बनाते हैं। तो अब एक बात इसमें समझने की है कि कभी-कभी लूप हम चलाते हैं इस तरह इंक्रीजिंग आर्डर में, यानी वन से दस की तरफ जा रहा है, ठीक है, रो प्लस प्लस हो रही है। और कभी हम इसको रिवर्स में चलाते हैं, ठीक है, मतलब दस से ये स्टार्ट हो और यहाँ पे चेक हो रहा हो कि ग्रेटर देन ज़ीरो और फिर रो माइनस माइनस। तो इससे हमारे चलेगा तो ये दस दफ़ा ही लूप, ठीक है, जो ऊपर वाला जो आउटर लूप है उसने दस दफ़ा ही चलना है, चाहे वो एक से दस की तरफ चले या चाहे दस से एक की तरफ जाए, क्योंकि उसका काम है रोज़ कंट्रोल करना। ये वाला फिर इसका काम है कि कॉलम्स या स्टेरिक्स प्रिंट करना। तो अब आप देखें कि बाज़ औक़ात ये होता है कि आपका जो लूप होता है वो आपकी कोडिंग में किधर इस्तेमाल हो रहा होता है, यानी कि मिसाल के तौर पे यहाँ पे अगर हम प्रिंट कर रहे होते रोज़ को और उसमें अहमियत होती कि रो वन से दस की तरफ ही जाए, तो फिर हमारी एक लिहाज से ये मजबूरी हो जाती है।
कि इसको तब्दील ना करना, ये हमारी मजबूरी हो जाती है। तो अभी जो हमारा केस है इसमें हम सिर्फ स्टेरिक प्रिंट कर रहे हैं या बी आर, तो रो के जो करंट आइट्रेशन चल रही है, वन रो है या टू है, उसको हम नहीं प्रिंट कर रहे, तो हम ऊपर वाले लूप को रिवर्स में चला सकते हैं। तो रो में पहली दफ़ा दस आएगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये एक से दस दफ़ा चलना स्टार्ट हो जाएगा। और अगली दफ़ा रो में माइनस माइनस हम कर दें तो अगली दफ़ा रो में नौ होगा तो ये एक से नौ तक जाएगा। तो हमारा हमें ये काम होता नज़र आ रहा है। तो ये सीक्वेंस आपने सोच सोच के निकालना होता है, और अगर आपको सीक्वेंस नहीं मिलता तो आपने ख़ुद से एक वेरिएबल बना के बनाना, ये चीज़ बनानी होती है और फिर उसको इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट लूप के एंड पे आप दें जिस तरह आपकी ज़रूरत है। ये हमें आगे करना पड़ेगा, अगले जो दो प्रोग्राम करेंगे ना उसमें हमें इस तरह की चीज़ें करनी पड़ेंगी। तो जिस तरह मैं आपसे कह रहा हूँ कि इसको हम शुरू करते हैं दस से और कंडीशन फिर उल्टी हो जाएगी कि अब आ जाएगी कंडीशन, ये तब तक ट्रू है जब तक कि ये ग्रेटर देन है ज़ीरो से। तो दस से स्टार्ट हो गया और वन तक ही आएगा तो दस आइट्रेशन ये पूरी हो जाएंगी। और अब यहाँ पे प्लस प्लस नहीं लगेगा, क्योंकि प्लस प्लस लगेगा तो ये फिर लूप हमेशा इन्फिनिट चलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि पहले इसमें दस आएगा, ग्यारह आएगा और ये तो हमेशा के लिए ट्रू हो जाएगी। तो इस वजह से हमने ये क्योंकि रिवर्स में चलाना है दस से एक की तरफ, तो यहाँ पे आपका माइनस माइनस आ जाएगा। तो माइनस माइनस का मतलब ये है कि जब ये पहली दफ़ा चलेगा तो रो में दस होगा, ये माइनस माइनस एक उसमें माइनस करेगा नौ हो जाएगा, और फिर ये कंडीशन चेक होगी ट्रू है, तो जब तक ये ट्रू होगी तब तक ये हमारी इसकी बॉडी चलती रहेगी। बॉडी में ये लाइनें हैं, बॉडी के अंदर एक और लूप है। तो अभी इसको अब थोड़ा सा ड्राई रन करें, जिस तरह के अभी हमने अंदाज़ा लगा के किया था कि इसको हम रिवर्स में चलाएं तो ये पहली दफ़ा दस दफ़ा चलेगा, और फिर जब रोज़ माइनस माइनस होके ये फिर कंडीशन चेक होके फिर इसमें आएगा तो यहाँ पे ये नौ दफ़ा चलेगा। तो इसको हम रन करके भी देख लेते हैं, सेव करते हैं। तो ये देखिए हमने सिर्फ थोड़े से अपने लूप का सीक्वेंस चेंज किया है, आउटर लूप का वन से टेन की जगह टेन से वन की तरफ कर दिया। तो ये हमारा प्रोग्राम मज़ीद हमें कुछ कोड भी यहाँ से इसकी बॉडी में कुछ भी तब्दील करने की ज़रूरत नहीं रही। तो ये आपको समझने की ज़रूरत है कि हमें लॉजिक्स जो है वो सोच के सीक्वेंस नोट करना है और उसको अपने हिसाब से तब्दील कर लेना है। तो ये फिर आज हमारा जो प्रोग्राम है, ये वीडियो आज हमारी ये जल्दी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि आज के दिन सिर्फ ये एक ट्रायंगल बनाने का ही इरादा है। तो ये दस मिनट की हमारी वीडियो बन जाएगी और वैसे हमारी पीछे ज़्यादा बड़ी बनती रही हैं तो थोड़े थोड़ी सी आप समझें कि आपको भी रिलैक्सेशन मिल जाएगी आज। अलबत्ता ये कि आप प्रैक्टिस ये करें चीज़ें और ख़ुद से अब ज़रा मैं आपको देखें असाइनमेंट देता हूँ जो मैंने अगले ट्रायंगल्स बनानी है, जिसको मैंने टॉप राइट का नाम दिया है और एक को टॉप बॉटम का नाम दिया है। तो इसको आप ख़ुद से बनाने की कोशिश करें। अब जैसे ये है, इसको आप फ्लिप करें राइट साइड पे तो उसमें ये होगा। अब ये आपने, मैं आपको टास्क दे रहा हूँ कि आप इसको बनाने की ख़ुद से कोशिश करें, ट्राई करें और कमेंट में मुझे लिख के बताएं या व्हाट्सएप के नंबर पे मुझे लिख के बताएं कि उसमें होगा यही, पहली लाइन में दस दफ़ा प्रिंट होगा और दूसरी लाइन में पहले स्पेस आएगी और ये यानी कि ये बॉडी जिस तरह अभी दीवार के साथ ये इस तरफ बाएं तरफ लगा हुआ है तो ये दाएं तरफ इस तरह लगना शुरू हो जाएगा। तो दाएं तरफ लगने के लिए फिर यहाँ पे जो दूसरी लाइन है इधर शुरू में एक स्पेस आएगी, फिर तीसरी लाइन में दो स्पेसेस आएंगी और फिर आगे स्टेरिक्स आएंगे और स्टेरिक भी साथ साथ कम होते जाएंगे और आखिर में आखिरी लाइन में नौ स्पेसेस होंगी और आखिर में स्टेरिक इधर इस जगह पे आ रहा होगा। तो इसको आप कोशिश करें बनाने की। और इसी तरह एक जो है वो इसके अपोजिट हो जाएगा कि पहले नौ स्पेसेस हों, एक और जो ट्रायंगल आखिरी वाली है नौ स्पेसेस हों, फिर एक स्टेरिक प्रिंट हो, फिर इसी तरह दूसरी लाइन में आठ स्पेसेस हों, दो स्टेरिक प्रिंट हो, एंड सो ऑन। और उसमें भी वो अभी जिस तरह ये बाएं तरफ लगा हुआ है दीवार की तरफ, इस वो फिर दाएं तरफ सारा लाइन होगा। तो ये आपका टास्क है, आप कोशिश करें जितना हद तक हो सकता है, और बेहतरीन ये है कि आप ख़ुद से करें ये चीज़, कोशिश करें। और फिर यह है कि जब आपसे अगर बिलफ़र्ज़ नहीं होता है तो फिर आप वीडियो को देखें कि किस तरह हम फिर ये लॉजिक बनाते हैं। तो वीडियो ये है कि आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इससे ये हमारी हौसला अफजाई होती है और हमें पता लगता है कि कुछ लोगों को फ़ायदा हो रहा है। अपनी तरफ से तो हम बड़ी बेहतरीन किस्म की ये वीडियो सीरीज़ बनाई है। आप अगर पहली वीडियो से देखते हुए आ रहे हैं तो आपको अंदाज़ा होगा किस तरह हमने शुरू में बिल्कुल ऐसे चलाया है कि आपको बिल्कुल programming का नहीं पता है, फिर दर्जा ब दर्जा अब आके ये नेस्टेड लूप पे हमारा काम आ गया और फिर मज़ीद भी आगे जो हम एग्जांपल्स करेंगे ये मज़ीद मुश्किल हैं।
और जब ये सब एग्जाम्पल को हम ये कंबाइन करके एक ट्राइंगल बनाएंगे तो अंदर उसके अगर डायमंड सी एक शेप बन जाएगी। तो ये एडवांस और मुश्किल चीज़ें हो जाती हैं, और लेकिन यह कि हमने कोशिश किया कि दर्जा बदर्जा आपको चीज़ें सिखा के आगे लाया जाए। तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे दूसरी ट्रायंगल के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।